Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी जगन्नाथ रथ यात्रा की कथा। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा, शुरू से लेके आखिरी तक मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो शुरू करते हैं। जगन्नाथ यात्रा से जुड़ी पौराणिक कथा। जगन्नाथपुरी में माधव दास नाम के एक भक्त रहा करते थे। माधव दास जी सांसारिक मोह माया से दूर रहते और केवल भगवान जगन्नाथ के भजन व दर्शन किया करते थे। माधव दास जी भगवान जगन्नाथ को अपना मित्र मानते थे और वे हमेशा जगन्नाथ जी से बातें करते थे, उनके साथ खेलते थे। इस प्रकार माधव दास अपनी भक्ति से सदैव मस्त मगन रहते थे। एक बार ऐसा समय आया जब माधव दास जी को अतिसार यानी उल्टी दस्त का रोग हो गया, जिसकी वजह से वह इतने दुर्बल हो गए कि उनसे उठा बैठा जाना भी नहीं हो पा रहा था। उनकी इस हालत को देखकर आसपास के लोग उनकी सेवा करने को आते, लेकिन माधव दास उन उनसे कह देते कि मेरे तो एक जगन्नाथ जी हैं, वही मेरी रक्षा करेंगे। ऐसा करते करते जब रोग बहुत बढ़ गया तब भगवान से भी अपने भक्त की हालत देखी नहीं गई और वे स्वयं सेवक बनकर उनके घर पहुँचे और माधव दास से कहने लगे, क्या हम आपकी सेवा कर दें? क्योंकि माधव दास का रोग इतना बढ़ गया था कि उनको पता भी नहीं रहता वे कब मलमूत्र त्याग देते थे और वैसे ही वस्त्र गंदे पड़े रहते थे। अपने भक्त की यह दशा भगवान से देखी नहीं गई और वे स्वयं माधव दास के वस्त्रों को अपने हाथों से साफ करते। इस उसके पश्चात भगवान माधव दास के पूरे शरीर को साफ किया करते, उनको स्वच्छ रखते थे। कुछ समय बाद जब माधव दास की चेतना वापस आई तो वे तुरंत ही भगवान जगन्नाथ जी को पहचान गए और कहने लगे, मेरे प्रभु मेरी रक्षा के लिए स्वयं आ गए हैं। माधव दास ने भगवान से पूछा, प्रभु आप तो त्रिभुवन के स्वामी हो, तो फिर आप मेरी सेवा क्यों कर रहे हो? यदि आप चाहे तो मेरे रोग को पल में ही दूर कर सकते हैं, तो प्रभु यह सब आपको नहीं करना पड़ता।
भगवान कहते हैं, हे माधव, मुझसे प्रेम प्यारे भक्तों का कष्ट नहीं सहा जाता, इसलिए मैंने यहाँ यहाँ आकर तुम्हारी सेवा की और जो नियति में लिखा है उसे भोगने को अवश्य होता है, इसलिए मैंने तुम्हें ठीक नहीं किया, क्योंकि यदि इस रोग को मैं अभी ठीक कर देता तो तुम्हें यह भोगने के लिए पुनः जन्म लेना होता और मैं नहीं चाहता कि मेरे भक्त को एक प्रारब्ध के कारण पुनः जन्म लेना पड़े। लेकिन यदि फिर भी तुम कहते हो तो मैं अपने भक्त को भक्त की बात नहीं टाल सकता। हे माधव, अभी तुम्हारे प्रारब्ध के पंद्रह दिन का रोग शेष बचा है, इसलिए अब यह पंद्रह दिन का रोग मैं तुमसे ले लेता हूँ। इस प्रकार भगवान ने पंद्रह दिन के रोग को अपने ऊपर ले लिया और अपने भक्त की रक्षा करी। तब से भगवान जगन्नाथ जी साल में एक बार बीमार पड़ते हैं और इसलिए हर वर्ष उन्हें स्नान कराया जाता है। पंद्रह दिन के लिए मंदिर में पट बंद कर दिए जाते हैं। भगवान को छप्पन भोग नहीं खिलाया जाता। बीमार होने के कारण परहेज किया जाता है। इन पंद्रह दिन में जगन्नाथ भगवान को काढ़ा पिलाया जाता है और उनकी सेवा की जाती है, जिससे वे जल्दी ठीक हो जाएं और अपने भक्तों को दर्शन दे सके। अपने भक्तों का जीवन सुखमय बनाने के लिए भगवान ने रोग को अपने ऊपर ले लिया। ऐसा है हमारे भक्त वत्सल भगवान जगन्नाथ जी। जय हो भगवान जगन्नाथ जी की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। अगर फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।